Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
जितनी बार ये वीडियो america देखेगा उतनी बार वो खुद को कोसेगा। कौन कहेगा कि ये हेलीकॉप्टर्स जो तालिबानी लड़ाके उड़ा रहे American Made हैं और इन हेलीकॉप्टर्स के लिए उन्हें ना तो america से कोई डील करनी पड़ी ना ही किसी तरह का समझौता। Video में आपको दो हेलीकॉप्टर्स दिखाई दे रहे होंगे, एक है black hawk और दूसरा है M D five three zero. वक्त वक्त पर taliban इस तरह के वीडियोस रिलीज करता है, मानो वो अफगानिस्तान से ही बैठकर america को चिढ़ा रहा हो। taliban ने एक पोस्ट भी शेयर किया जहां उसने लिखा, वायुसेना द्वारा दो हेलीकॉप्टर्स की मरम्मत की गई। पिछले कुछ महीनों में राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय के तकनीकी और पेशेवर इंजीनियर्स की अनुमति से दो हेलीकॉप्टर्स, एक black hawk अमेरिकी Helicopter और दूसरा M D five three zero अमेरिकी Helicopter की मरम्मत की गई है। america को देखकर भी तरस आ रहा होगा कि उसके बनाए दुनिया के सबसे खतरनाक हेलीकॉप्टर्स किसके हाथ लग गए हैं। black hawk helicopter को ही देख लीजिए। इस हेलीकॉप्टर को लॉकहीड मार्टिन की सहयोगी कंपनी सिकोर्स्की एयरक्राफ्ट ने बनाया है। black hawk helicopter का इस्तेमाल America, जापान, इजराइल, ब्राजील, चीन जैसे तमाम बड़े देश करते हैं। लेकिन गजब की बात है कि taliban के पास भी black hawk helicopter मौजूद हैं। अब रही बात इस हेलीकॉप्टर की M D five three zero, तो M D five three zero helicopter नजदीकी हमले के लिए उपयोग किए जाते हैं। एक M D five thirty helicopter की कीमत करीब दस लाख डॉलर है और आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन कुल तिहत्तर विमान, लगभग सौ वाहन और अन्य उपकरण अमेरिकी सैनिकों द्वारा अफगानिस्तान में छोड़ दिए गए थे। यह आंकड़ा और भी बड़ा हो सकता है। वहीं इससे पहले भी taliban ने अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज होने के तीन साल पूरे होने का जश्न मिलिट्री परेड के साथ मनाया था। वहां भारी मात्रा में अमेरिकन हथियारों के साथ तालिबानियों को देखा गया था। इस दौरान कई अमेरिकन वाहन भी देखे गए थे। taliban ने अपने शक्ति प्रदर्शन के लिए उसी एयरबेस को चुना था जहां से america अफगानिस्तानी सेना के साथ मिलकर taliban पर हमले करता था। बगराम एयरफील्ड पर taliban ने जो शक्ति प्रदर्शन किया उसमें ज्यादातर अमेरिकी हथियार ही दिखे थे। हालांकि इस परेड में भारतीय Helicopter का भी प्रदर्शन किया गया था। यह Helicopter भारत ने अफगानिस्तान सरकार को भेंट किए थे। लेकिन जो दुर्दशा अमेरिकी सामान की taliban के हाथों हुई वो जरूर उसके लिए खून के घूंट पीने जैसा ही है। इस Video को देखकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.